हेलो दोस्तों, मैं अभी अपग्रेड लर्निंग स्किल्स चैनल में आप सबका फिर से एक बार वेलकम करता हूं। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं winword के अंदर। winword का इंट्रोडक्शन लास्ट वीडियो लास्ट वीडियो में मैंने यहाँ पर winword के अंदर मैंने काफ़ी लॉन्ग वीडियो कर दी थी, उसको शॉर्ट वीडियो करके मैं आज दिखाने वाला हूँ। पाँच से छः मिनट की वीडियो होने वाली है, ज़्यादा भी नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले winword हम ऑन करेंगे, विंडो प्लस आर आर करने के बाद यहाँ टाइप करेंगे winword और एंटर कर देंगे। तो एंटर करने के बाद यहाँ पर फुल स्क्रीन करेंगे। तो फुल स्क्रीन करने की शॉर्ट की है ऑल्ट प्लस स्पेस प्लस एक्स। तो जैसे ही मैंने ऑल्ट प्लस स्पेस प्लस एक्स किया, ये यहाँ पर फुल स्क्रीन हो चुकी है। तो यहाँ पर फुल स्क्रीन हो चुकी है। तो यहाँ पर जो आपको फ्रंट पेज जो दिखाई दे रहा है उसे winword कहते हैं। ये Microsoft Word है। ये बेसिक के अंदर ये आना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग पावरफुल होता है डॉक्यूमेंट डिजाइनिंग के अंदर। तो यहाँ पर जो जो आपका फ्रंट पेज होता है उसे कहते हैं हम डॉक्यूमेंट पेज। तो यहाँ पर हमारा कंटेंट तैयार होता है जो हमारा बीच में है। और यहाँ पर और इसे ऑफिस बटन कहते हैं। इस पर क्लिक करने से new, open, save, save as, print, इस तरीके से कई सारे टूल्स ओपन होते हैं। और यहाँ पर आपको होम दिखाई दे रहा है। आज की इस वीडियो में मैं बहुत सिर्फ होम के अंदर clipboard के बारे में बताऊंगा। मैं एक एक ग्रुप करके हम स्टडी करेंगे, एक साथ नहीं करेंगे। लास्ट वीडियो में काफ़ी लॉन्ग हो गई थी, इस वजह से मैं इसको शॉर्ट में बना रहा हूँ। तो आप लोग देख रहे हो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर चार टूल्स दे रखे हैं, होम, clipboard और cut, copy, paste, format painter. तो इन्हीं के यूज़ आज सीखने वाले हैं हम। और यहाँ पर ये टूल्स हो गए। टाइटल बार ऊपर टॉप पे होता है, उसे टाइटल बार कहते हैं। और साइड में इसको कहते हैं स्केलर, वैसे होता है स्केल, और लिखा होता है रूलर। यहाँ पर रूलर, इसको हाइड और शो करा सकते हैं। व्यू में जाके यहाँ पर रूलर देखो हाइड हो गया और शो करा सकते हैं। इसकी एक ट्रिक भी है, तो यहाँ पर मैं ट्रिक भी बता देता हूँ साथ में आपको शॉर्ट की। यहाँ पर जो आपको एक छोटा सा आइकन दिखाई दे रहा है एक, इस पर क्लिक करने से भी आप हाइड और शो करा सकते हो। और यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये रूलर है जो पेज को अप डाउन करता है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, यहाँ तक का क्लियर हो गया होगा अच्छे से। नहीं हो गया तो आप रिमाइंड कर सकते हो वीडियो को, दोबारा से देख सकते हो। और यहाँ से लास्ट में जो है ये है आपका, इसे कहते हैं स्टेटस बार। यहाँ पर आपका स्टेटस शो होता है कि मतलब आपने इस डॉक्यूमेंट व्यू पेज में कितना टाइप कर रखा है, कितने पेजेस ले रखे हैं और किस लैंग्वेज में सेलेक्ट कर रखा है। तो ये पूरी डिटेल्स यहाँ पर स्टेटस बार पे शो होता है। आप लोगों को अच्छे से क्लियर हुआ।
थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर Microsoft Word के अंदर एक कोड यूज़ होने वाला है, जिससे क्या है कुछ पैराग्राफ, प्रैक्टिस पैराग्राफ ले आते हैं जिससे प्रैक्टिस कर सकते हैं हम। तो यहाँ पर क्या है, इक्वल टू दोगे और आर ए एन डी हमने यूज़ करा और ब्रैकेट स्टार्ट किया, ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर कर दिया। तो यहाँ पर ये पैराग्राफ निकल के आ जाता है। एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप लोगों को टाइम टू टाइम मिल जाएगा। तो इससे क्या है, आने वाली वीडियो का सारा टाइम पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो जिससे आप अच्छे से लर्न कर सकते हो। तो यहाँ पर कोई छूटेगा नहीं टॉपिक इस तरीके से। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर देना वीडियो पसंद आ रही हो तो, जिससे मेरे को क्लियर हो जाएगा कि काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स, कैसा रिस्पॉन्स है। तो देखते हैं, देखो यहाँ पर मैंने एक कोड पैराग्राफ टाइप करा था, is equal to, मैं दिखा देता हूँ बैक करके, is equal to R A N D bracket start bracket close. और जैसे ही ये लिखा हुआ है तो इसमें एंटर करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट थ्री पैराग्राफ आते हैं। कितने पैराग्राफ आते हैं? बाय डिफ़ॉल्ट थ्री पैराग्राफ आते हैं। तो पहले से ही तीन आते हैं। अगर मैं चाहता हूँ एक पैराग्राफ, तो इस ब्रैकेट के अंदर आप टाइप कर सकते हो वन, तो यहाँ पर एक पैराग्राफ आएगा। वन टाइप करोगे तो एक पैराग्राफ आएगा। यहाँ पर जितना टाइप करोगे उतना पैराग्राफ आएगा। यहाँ पर टाइप करोगे आप टू हंड्रेड तो टू हंड्रेड पैराग्राफ आएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को अच्छे से क्लियर हुआ। देखो मैं वन टाइप करा और लास्ट में जाके कर्सर एंटर कर दूँगा तो यहाँ पर वन पैराग्राफ आया, तो एक ही पैराग्राफ आएगा। तो इसको मैं कुछ टुकड़ों में बांट लेता हूँ, जिससे कि आप लोगों को समझ में आए हम इन टूल्स का यूज़ करना बांटने। तो यहाँ पर हम सबसे पहले होम के अंदर ये टूल सीखने वाले हैं। तो इनकी हम एक छोटी सी आ, लिस्ट नहीं तो यहाँ पर बनाते हैं। चाहो तो इसको कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हो। कॉपी में लिखने का तरीका मैं बता रहा हूँ। ऊपर टाइटल पे डालो दो, कॉपी में कैसे लिखोगे इनको रजिस्टर मेंटेन करने के लिए, तो सबसे पहले यहाँ पर डाल लोगे winword और
winword डाला, और winword डालने के बाद यहाँ पर इसको कर लेना है सेंटर में, और यहाँ से सेंटर में कर लेना अपने कॉपी में, और यहाँ एंटर कर दें। तो यहाँ पर winword डालोगे, winword की डेफिनेशन लिख लोगे, ठीक है। डेफिनेशन मैंने लास्ट वाले वीडियो में दी थी और चाहो तो मैं इस वीडियो में भी दे दूँगा। तो सबसे पहले यहाँ पर इसको winword को लिख के सेंटर में कर लेंगे। सेंटर में करने के बाद फिर अपने कॉपी में यहाँ पर ये डेफिनेशन टाइप कर लेंगे। ये मैंने छोटी सी एक डेफिनेशन दी है winword की। तो यहाँ पर winword के साथ साथ इसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी बोलते हैं इसको। तो यहाँ पर देखो आ, इसका नाम एक और भी होता है, जैसे कि इसे कहते हैं M S Microsoft Word, Microsoft Word भी कहते हैं, ठीक है ना। तो और इसको winword भी कहते हैं। और इसका कोड तो मैंने बता दिया, is equal to R N D. और यहाँ पर इसको डेफिनेशन दे रखी है मैंने इसकी। और
डेफिनेशन लिखने के बाद अपने कॉपी में, आ, उसके बाद यहाँ पर, आ, कॉपी में लिखना कि जैसे कि होम, होम लिखना, फिर लिखना clipboard, clipboard और फिर लिखना है यहाँ पर, लेकिन थोड़ा सा, अ, चेंजिंग करके लिखना, ये थोड़ा आगे होना चाहिए, जैसे कि इतना, और फिर एंटर। अब ये देखो यहाँ के लिए फिर थोड़ा सा और आगे की साइड लिखना, आ, क्या नाम है, टूल्स। तो यहाँ पर टूल्स होंगे ये Cut, Cut और कॉपी पेस्ट, Cut copy paste, और Cut को, आ, यहाँ पर इस तरीके से लिखना, और यहाँ पर इस तरीके से आप, मैं यहाँ पर मेंटेन करना चाह रहा हूँ, हम्म, चाहो तो इसके सामने अपनी डेफिनेशन भी लिख सकते हो इनके बारे में। यहाँ पर इस तरीके से कॉपी को मेंटेन कर लेना। तो अब जब अगला ग्रुप की बात आएगी तो यहाँ पर इस पीछे की साइड लिखना, जिससे क्या है पता चलेगा, और फिर से एंटर करके आगे की साइड कर लेना। देखो ये जो तरीका मैं बता रहा हूँ इसमें मैंने पीडीएफ भी बना रखी है, तो आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर मैंने अपना, अ, एक नोट्स भी बना रखे हैं। सबसे पहले क्या लिखा, यहाँ पर कोर्स का नेम लिखा, फिर इसकी डेफिनेशन लिखी, और उसके बाद इसका इंट्रोडक्शन, इसे क्या कहते हैं आप लोग देख सकते हो अच्छे से, और किसे क्या कहते हैं। उसके बाद देखो यहाँ पर होम और clipboard और Cut Copy Paste तीनों के शॉर्ट की मैंने बता दिया यहाँ पर। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ एक, अ, फॉन्ट पैराग्राफ ही सीखने वाले हैं, सिर्फ इतना इतना सीखने वाले हैं। और उसके बाद देखो होम जो होता है उसे टैब कहते हैं और उसे ग्रुप कहते हैं, इससे आगे के जो होते हैं ग्रुप कमांड। तो हम आज की वीडियो में सिर्फ इतना लर्न करने वाले हैं अच्छे से क्लियरली, ठीक है। तो यहाँ पर हम अपने डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट पेज पर आ जाएंगे। तो आप लोग देख रहे हो उनका यूज़ सीख लेते हैं। Cut का मतलब होता है कॉप-, अ, Cut. तो यहाँ पर देखो क्या Cut का दो काम करता है, डिलीट की तरह भी काम करता है, हट जाता है, और मूव की तरह। Cut का मतलब एक मूव समझ सकते हो। जैसे कि मान लो ये होम यहाँ लिखा हुआ है, ये होम मुझे उठा के यहाँ पर रखना है इसके ऊपर, ठीक है। तो कैसे रखेंगे, यहाँ पर इसको सिलेक्ट किया और इसको कंट्रोल एक्स दबा सकते हो या कट, इस पर कट करेंगे तो ये कट हो जाएगा वहाँ से। अब वहाँ से तो हट गया। अब चाहने के लिए यहाँ पर मुझे चाहिए या फिर यहाँ पर लास्ट में चाहिए, जि, जिस भी जगह चाहिए आपको वो वर्ड, तो यहाँ पर जाके आप पेस्ट का इस्तेमाल करोगे, ये पेस्ट कर देगा। तो आप देख सकते हो होम को वहाँ से उठा के पेस्ट कर दिया दूसरी जगह। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कट पे, पेस्ट का क्या यूज है। तो अगला हमारा कॉपी, मैं चाहता हूँ इसको वापस यहीं पर जाता हूँ और वहाँ भी जाता हूँ। जैसे कि यह डेफिनेशन लिखे यहाँ भी रहे और यहाँ भी आ जाए नीचे, तो मैं क्या करूँगा इसकी कॉपी कर लूँगा। कॉपी करते ही कॉपी हो चुका है और यहाँ पर आके मैं इसको पेस्ट कर दूँगा। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये पेस्ट हो गया। कहाँ है, होम के बाद का ये देखो ये पेस्ट हो गया। तो आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर ये पेस्ट हो गया। चाहो तो मैं इसको यहाँ भी पेस्ट करता था। और एक और बात ध्यान रखना, एक बार कॉपी करके बार बार पेस्ट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं हर बार कॉपी करना चाहिए एक ही वर्ड को। जैसे कि मैंने अभी कॉपी किया था तो यहाँ पर पेस्ट देखो, पेस्ट पेस्ट पेस्ट, तो ये एक ही बार कॉपी किया, पेस्ट बार बार कर सकते हो आप लोग। तो आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा कॉपी पेस्ट। और अगला आता है फॉर्मेट प्रिंटर। फॉर्मेट प्रिंटर का क्या यूज़ है, फॉर्मेट प्रिंटर का यूज़ है जैसे कि मान लो कि यहाँ पर मुझे ये सारी हेडिंग है, मुझे इस हेडिंग को जाके यहाँ पर मैंने क्या करा, बोल्ड करा और थोड़ा सा साइज बड़ा कर लिया, अच्छे से कर लिया, और यहाँ पर मैंने इसको बैकग्राउंड कलर दिया और लिखावट का भी कलर दे दिया। तो यहाँ पर मैंने कितने टूल्स इस्तेमाल किए हैं, कम से कम मैंने चार से पाँच टूल्स इस्तेमाल किए हैं। अगर मेरे को ये भी हेडिंग ऐसे ही बनानी है तो आप लोग क्या करोगे, इसको इस तरीके से ही फॉलो करोगे, क्योंकि यहाँ पर यही है कि चार हेडिंग, नहीं ये गलत तरीका है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, इसका यूज़ फॉर्मेट पे, फॉर्मेट प्रिंटर पे करोगे, हम टाइम बचाएंगे अपना। तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट करूँगा और इस पर डबल क्लिक करूँगा। करने के बाद हमारे पास ब्रश होगा और इस पर देखो, ये देखो मैं सारी हेडिंग एक ही बार में मैंने बना दी। वापस उस पर क्लिक करके ब्रश हटा देंगे। तो इसका क्या यूज़ आया आप लोगों को समझ में आया होगा। फॉर्मेट प्रिंटर का क्या यूज़ होता है, फॉर्मेट प्रिंटर का यूज़ होता है किसी भी डॉक्यूमेंट के ऊपर फॉर्मेटिंग जो हुई हुई है उसको कॉपी करेगा और देन दूसरे वर्ड पे पेस्ट कर देगा। ये फॉर्मेटिंग की कॉपी पेस्टिंग करता है और ऊपर वाला जो टूल्स है वो कॉपी पेस्ट करता है सिंपली। तो आप लोगों को आई होप अच्छे से समझ में आया हो इस वीडियो में इस टूल्स के बारे में। आज की हमने सीखा था का, क्या नाम क्या सीख लिया, कट सीख लिया, कॉपी सीख लिया, पेस्ट सीख लिया, फॉर्मेट प्रिंटर सीख लिया। नेक्स्ट वीडियो हम सीखने वाले हैं पैराग्राफ के टूल्स, पैराग्राफ ब्लॉक के टूल्स सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद। और, और अगर आप लोगों ने अभी तक भी नहीं किया सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर लेना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।